अस्सलाम वालेकुम गाइस, बावन घंटों के इस web development के कोर्स में मैं आप लोगों का वेलकम करता हूं। गाइस, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने flex को स्टडी कर लिया था। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग एक website बनाएंगे जिसका सारा का सारा लेआउट हम लोग flex की मदद से करने वाले हैं। और गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक गुजारिश करना चाहूँगा या फिर विनती करना चाहूँगा कि आप लोग मेरी वीडियो को लाइक किया करें और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते रहा करें। तो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि flex की मदद से कितना आसान होता है अपनी website को लेआउट करना और कितने जल्दी हमारी website बन जाती है। सो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और बनाते हैं अपनी website in a very short time. So let's get started. Guys, ये website हम लोग flex की मदद से बनाएंगे, यानी कि इस website में जितना भी आप लेआउट देख रहे हो, जितनी भी एलिमेंट्स की पोजीशनिंग देख रहे हो, ये सारी की सारी हम लोग flex की मदद से ही करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले अपने web development full course वाले फोल्डर को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर अपना CSS वाला फोल्डर ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर एक मैं न्यू फोल्डर बनाता हूँ प्रोजेक्ट 5 के नाम से। इसको मैं ओपन कर लूँगा और इसी के अंदर ही मैं वी एस कोड को ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं एक फ़ाइल बना लूँगा इंडेक्स डॉट HTML के नाम से और इसके अंदर बॉयलर प्लेट लिख दूंगा जो हम लोग आज तक लिखते आ रहे हैं। मियाँ वाली कोड हाउस मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ऐसा करते हैं वन बाय वन चीज़ें जो हैं बनाते हैं। तो इसके लिए मैं इसको वेब प्रीव्यू एक्सटेंशन की मदद से इसको यहाँ पर रन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं ओपन इन ब्राउज़र कर लूँगा और इसको मैं साइड पे रख दूँगा और इसको भी इधर साइड पे रख लेते हैं, इसको भी सही से रख देते हैं। और यहाँ पर हम लोग यहाँ से बंद करके यहाँ पे रख देते हैं और कोड तो थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ और रैप करने के बाद इसको मैं यहाँ से बंद कर दूंगा। गाइस, सबसे पहले हम लोगों ने website का हेडर बनाना है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा हेडर। हेडर के अंदर एच वन दे दूंगा जिसके अंदर मैं लिख दूंगा मियाँ वाली कोड हाउस। ठीक है, अब इसी को मैं डिज़ाइन भी कर लेता हूँ। तो मैं इंटरनल CSS की मदद से डिज़ाइन कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं कॉमन प्रॉपर्टीज़ लगा लेता हूँ CSS की, जो कि M zero, margin zero, P zero, padding zero, B S, box sizing, border box. और उसके बाद अब मुझे क्या करना है, अब मुझे फ़ॉन्ट फैमिली भी चेंज करनी है। सबकी मैं फ़ॉन्ट फैमिली चेंज कर देता हूँ। फ़ॉन्ट फैमिली सबकी कर दो जी सिस्टम यू आई। यहाँ पर मैं सेव कर लूँगा और यहाँ पर मैं रिफ़्रेश करूँगा तो ये मेरे पास आ गई है। अब मुझे क्या करना है, अब मैं यहाँ पर हेडर को पकड़ूँगा। हेडर को पकड़ने के बाद इस पर बॉर्डर पहले लगाओ के देखूँगा वन पिक्सल सॉलिड कैसा है, अभी इतनी बाउंड्री है। सो मैं ऐसे करूँगा कि जो पैडिंग है ना उसको मैं लेफ़्ट लेफ़्ट राइट से ज़ीरो कर दूंगा और टॉप बॉटम से टू आर एम कर देता हूँ। टॉप बॉटम से टू आर एम और राइट लेफ़्ट से ज़ीरो। और ऐसा करते हैं टू आर एम के बजाय, हाँ बल्कि two R M is enough, ठीक है, टू आर एम इनफ। उसके अलावा यहाँ पर टेक्स्ट अलाइन कर देते हैं, सेंटर, सेंटर में आ गया। अब बॉर्डर को हम लोग क्या कर देंगे, कमेंट कर देंगे क्योंकि बॉर्डर हमें नहीं चाहिए। इसकी जगह पे हम लोग B G C background colour लेके आएंगे और जिसका कलर कोड है one A B C nine C, ये कलर कोड मैंने लगा दिया। उसके बाद जो कलर होगा ना वो हम लोग वाइट रख देंगे और जो फ़ॉन्ट साइज़ होने वाला है, फ़ॉन्ट साइज़ वो हम लोग फिफ्टी पिक्सल रखते हैं तो कितना बहुत बड़ा हो गया, थर्टी पिक्सल रख के देखते हैं। थर्टी पिक्सल भी थोड़ा ज़्यादा है, बीस पिक्सल, आई थिंक बीस पिक्सल काफ़ी अच्छा दिख रहा है। यहाँ पर जस्ट क्या करते हैं कि फोर कर लेते हैं, अब ये ठीक है। अब हम लोग हेडर के नीचे एक नेव बना लेंगे। नेव के अंदर मैं एक डिवीजन बनाऊंगा लेफ्ट, जिसके अंदर आ जाएंगे मेरे पास चार लिंक्स आ जाएंगे। और यहाँ पर मैं मल्टी कर्सर का यूज़ करके इन सब को इस तरह कर दूंगा, ठीक है, यानी कि ये एक ही लाइन में आ जाए। अब पहले में मैं लिख दूंगा होम, दूसरे में मैं लिख दूंगा कोर्सेज, चौथे में लिख दूंगा ब्लॉग, एंड वाले में लिख दूंगा कॉन्टैक्ट और फिर लिख दूंगा एफ ए क्यू, ठीक है। उसके बाद मैं एक और डिवीजन बनाऊंगा राइट, इसमें जो लिंक्स होंगे ना वो राइट साइड पे होंगे। अब यहाँ पर मैं दो लिंक्स ही राइट साइड पे रखना चाहता हूँ, एक मैं रखूँगा लॉगिन, दूसरा मैं रखूँगा साइन अप, ठीक है। ये दो चीज़ें मैं राइट साइड पे रखना चाहता हूँ। अब देखो मैं क्या करूँगा, सीधा सीधा मैं नेव बार को पकड़ूंगा, नेव को मैंने पकड़ा, इस पर मैंने डिस्प्ले flex लगा दिया तो ये देखो एक लाइन में आ गया। अब उसके बाद मैं इसका जस्टिफाई, जस्ट रो वाइज मैं काम करना चाहता हूँ तो justify-content करूँगा और यहाँ पर मुझे कोनों कोनों में एक लेफ़्ट साइड पे चाहिए, दूसरा राइट साइड पे चाहिए, तो इसके लिए मैं स्पेस बिटवीन लगा दूंगा, ठीक है। तो एक डिवीजन आ गई लेफ़्ट साइड पे, दूसरी डिवीजन राइट साइड पे चली गई, तो इतना काम हो गया है। अब मैं करूँगा कि जो नेव के अंदर जो ए है उसका सबसे पहले डिस्प्ले जो है वो कर दो इनलाइन ब्लॉक, इनलाइन ब्लॉक हो गया। अब मैं लेफ्ट राइट टॉप बॉटम से मार्जिन दे सकता हूँ, मार्जिन और पैडिंग दोनों चीज़ें दे सकता हूँ। तो मैं पैडिंग दे देता हूँ। बिलफर्ज मैं चाहता हूँ कि टू आर एम, अगर मैं आर एम लिखूँ तो ये बहुत ज़्यादा है, तो ऐसा करते हैं वन आर एम दे देते हैं, one R M one point five, ठीक है, one point two, I think one point two ठीक है। और राइट लेफ़्ट से जो है ना हम लोग वन आर एम ही रहने देते हैं, ठीक है। राइट लेफ़्ट से वन आर एम और ऊपर नीचे से हम लोगों ने ये रख दिया है। और जो नेव बार है ना उसका भी बैकग्राउंड कलर दे देते हैं, उसका मैं बैकग्राउंड कलर दे दूंगा hash ट्रिपल थ्री, ठीक है, ये कलर आ गया। और यहाँ पर जो एंकर टैग्स हैं उनका टेक्स्ट डेकोरेशन नन कर देते हैं, नन, और उनका जो कलर है वो वाइट कर देते हैं। तो ये हमारे पास इतना तो बन गया है। आई होप कि आप लोगों को ये अच्छा लग रहा होगा। अब हम लोगों ने क्या बनाना है, अब हम लोगों ने एक मेन बनाना है। इसके अंदर हमारे पास एक होती, एक है हमारे पास कंटेंट डिव और दूसरी हमारे पास है असाइड डिव, ठीक है। ये दो डिवीजनें हैं और एक में आ जाता है हमारा अबाउट, और अबाउट की जो है हम लोग अबाउट के लिए हेडिंग टू का यूज़ कर लेते हैं, हेडिंग वन का यूज़ नहीं करते, हेडिंग टू का यूज़ करते हैं। एच टू मैंने लिखा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अबाउट, ठीक है। और यहाँ पे कंटेंट वाली जगह पे क्या लिखना है, यहाँ पे पोस्टें आएंगी ना, तो अलग-अलग पोस्ट ही बनानी है, तो मैं यहाँ पर पोस्ट लिख देता हूँ, ठीक है। पोस्ट इस नाम की मैंने एक डिवीजन बना दी है। और ऐसा करते हैं यहाँ पर मैं दे देता हूँ एक एच टू जिसमें मैं लिख दूँगा पोस्ट पोस्ट्स, ठीक है, ये पोस्ट होंगी। अब ऐसा करते हैं इसको डिज़ाइन कर लेते हैं। मैं कहता हूँ जो मेन है, मेन के अंदर जो चीज़ें पड़ी हैं वो डिस्प्ले flex हो जाएँ, लाइन में आ गई, ठीक है। उसके बाद मैं कहूँगा कि ये जो इनका जस्टिफाई है ना, justify-content स्पेस बिटवीन हो, स्पेस बिटवीन हो गया, ठीक हो गया। अब देखो मैं चाहता ये हूँ कि क्या चाहता हूँ मैं, मैं चाहता हूँ कि जो मेन है ना, मेन के अंदर जो पोस्ट्स हैं, मेन के अंदर जो कंटेंट है ना, कंटेंट उसकी जो विड्थ है वो यहाँ पर कैलकुलेटर वाला फंक्शन लगा लूँगा और इसमें दे दूंगा हंड्रेड जो परसेंट होएगा उसमें से माइनस करना है आपने तीन सौ पिक्सल या फिर तीन सौ पिक्सल को छोड़ो टू हंड्रेड पिक्सल कर लेते हैं। टू हंड्रेड पिक्सल मैंने कर दिया। अब पता कैसे चलेगा क्या हुआ है, मेन के अंदर जितने भी डिव हैं उनको दे देते हैं बॉर्डर, ठीक है, और कितने कौन से डिव जो कि सिर्फ चाइल्ड हैं, तो सिर्फ चाइल्ड को सिलेक्ट करने के लिए चाइल्ड वाला मैंने वो लगा दिया है सिंबल ग्रेटर देन, सिर्फ उन चाइल्ड को सिलेक्ट करेगा जो कि मेन के चाइल्ड हैं। तो border one pixel solid black, ठीक है। तो देखो सिर्फ इन दो को ही किया है, तो ये इतना आ गया। अब मुझे क्या करना है कि बल्कि यहाँ पर मुझे थ्री हंड्रेड करना चाहिए था, और इसी तरह मैं क्या करूँगा, जो मेन के अंदर जो असाइड है ना उसकी विड्थ मैं कर दूँगा दो सौ पचास पिक्सल, ठीक है। तो ये इतना हो जाएगा। तो आई थिंक ये ठीक है, गुड है। सो अब मैंने क्या करना है, अब मुझे लेआउट तो मैंने कर ही लिया है, अब बस पोस्टें डिज़ाइन करनी है, तो डिज़ाइन कर लेते हैं। उससे पहले ये जो मैंने वैसे चेकिंग के लिए लगाया था आप लोगों को जस्ट दिखाने के लिए, मेन के अंदर जो डिव हैं उनको बॉर्डर, और ये चीज़ मैंने बहुत ही डिटेल में पढ़ाई हुई है अपने चैनल पर इस कोर्स में। सो आप लोगों को अगर इसका नहीं पता था तो आप वो वाली वीडियोस देख सकते हो, आई बटन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। अब पोस्टें डिज़ाइन करनी है तो पोस्टों में सबसे पहले तो मैं एच टू लगाऊंगा और यहाँ पर मैं लिखूंगा कोर्स का टाइटल जो कि होगा web development, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ उसकी टाइमिंग वगैरह हो जाएगी, तो ये मैं एच फोर लगा देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर डिस्क्रिप्शन और यहाँ पर डेट और यहाँ पर टाइम और इस तरह का कुछ आएगा, ठीक है। दूसरा एक डॉट I am जी लगा लेता हूँ, इमेज, ठीक है, फेक इमेज होगी हमारी, एफ यहाँ पे लिख देता हूँ जिसका मतलब होगा फेक इमेज। तो फेक इमेज हम लोग बनाएंगे। खैर इसके नीचे आ जाएगा एक सम टेक्स्ट, ठीक है, कुछ टेक्स्ट यहाँ पर लिखा हुआ होएगा और उसके बाद पी एंड लोरम, ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है। सो ये हमारी पोस्ट का स्ट्रक्चर होने वाला है। तो ये हमारी पहली पोस्ट हो गई। इस तरह हमारी एक दूसरी पोस्ट होगी जो कि गेम डेवलपमेंट की होगी। इस तरह हम लोग एक और डिवीजन बना लेंगे, कॉपी कर देंगे इसको, मैंने रेप्लिकेट करके यहाँ पर गेम डेवलपमेंट के बजाय यहाँ पर एंड्रॉयड डेवलपमेंट आ जाएगा, ठीक है गाइस। तो इतना मैंने बना लिया है। अब फेक इमेज बना लेते हैं। तो मैं यहाँ पर एफ इमेज लिखूँगा, फेक इमेज, और इसकी जो हाइट है वो मैं 200 पिक्सल कर दूंगा। तो ये बड़ा हो जाना चाहिए, लेकिन ये बड़ा नहीं हुआ। इसकी क्या वजह है? फेक इमेज, फेक इमेज नहीं है, फेक I am जी मैंने दिया है। तो मैंने पूरा इमेज नहीं लिखना था, सिर्फ I am जी लिखनी थी, तो ये आ चुकी है। अब इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो मैंने देना है, तो मैं हैश ए ए ए लिख दूंगा, ठीक है। तो ये बहरहाल आ चुका है। ओके गाइस, तो इतना हम लोगों ने बना लिया है। अब हम लोग थोड़ा सा अबाउट वाला सेक्शन भी कंप्लीट कर लेते हैं, फिर बाकी खूबसूरती बनाते रहेंगे। तो यहाँ पर मैं ना एक अबाउट के नीचे मैं एक पी लूँगा जिसके अंदर कुछ लॉरम होएगा। तो यहाँ पर पंद्रह लिख देते हैं, ठीक है, पंद्रह कुछ मैंने लिख दिया है। और यहाँ पर एक I am जी दे देंगे, तो इसमें भी मैं dot F I M G, तो ये I am जी वाली वही प्रॉपर्टीज़ लग गई, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर पी लगा के सम टेक्स्ट लिख देता हूँ कि कुछ टेक्स्ट यहाँ पे आएगा और यहाँ पर आप लोगों को रिजल्ट दिख रहा होगा। उसके बाद फिर से एक पी लगाऊंगा और जिसमें लोरम लिख दूंगा, थोड़ा ज़्यादा लोरम होगा और थोड़ा सा कम कर देते हैं, इतना बड़ा अच्छा नहीं लग रहा। उसके बाद फिर यहाँ पे एच थ्री लिख देंगे जहाँ पे लिखा हुआ मोर टेक्स्ट, और इस मोर टेक्स्ट के नीचे कुछ लोरम होएगा, फिर उसके नीचे इमेजेस होएंगी। तो यहाँ पर मैं dot S I M G यानी कि स्मॉल I am जी, छोटी छोटी इमेजेस बनानी है, तो मैं यहाँ पर ये रिप्लिकेट कर दूंगा चार। अब जो एस इमेज मैंने यहाँ पर लिखा था ना, वही एस इमेज को मैं यहाँ पर स्टाइल करूँगा। मैं यहाँ पर एस I am जी, ठीक है, एस I am जी, इसकी हाइट दे दूंगा साठ पिक्सल और इसका बी जी सी दे दूंगा ए ए ए, ठीक है। और यहाँ पर इसका एम बी यानी कि margin bottom one R M दे दूंगा, तो ये सेपरेट हो जाएंगी। तो गाइज I hope कि आप लोगों को यहाँ तक तो समझ आ गया होगा। अगर मैं मार्जिन बॉटम ना दूं बल्कि सिर्फ मार्जिन दूं, चारों तरफ से आ जाएगा। तो चारों तरफ से मुझे नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ टॉप और बॉटम से चाहिए, मुझे राइट लेफ़्ट से नहीं चाहिए, तो मैं इसको ऐसे कर दूंगा। तो गाइस इतना तो लेआउट तो हम लोगों ने कर ही लिया है। ये हमारी website का कुछ इस तरह से लुक है। बहरहाल इसको थोड़ा सा मज़ीद बेहतर बनाते हैं। बेहतर किस तरह से बनाएंगे, सीधा जाएंगे हम लोग मेन के अंदर और यहाँ पर हम लोग पी वन आर ई एम लिख देंगे। जैसे ये करेंगे तो ये थोड़ा सा कन्वीनियंट लगेगा। और उसके बाद मैं क्या करूँगा कि जो कंटेंट है ना, मेन जो कंटेंट है डॉट कंटेंट, उसके अंदर जितने भी एच टू हैं उनका एम बी मैं बढ़ाऊँगा वन आर ई एम, तो ये थोड़ा सा कन्वीनियंट लगेगा, ठीक है। तो बल्कि मार्जिन बॉटम नहीं बढ़ाते, सिर्फ टॉप बॉटम दोनों बढ़ाते हैं, राइट लेफ्ट से सिर्फ ज़ीरो कर देते हैं। तो आई होप कि अब ये जो है खुले खुले थोड़े से लग रहे होंगे। और दूसरा ऐसा करते हैं, इनको ना शेडो दे देते हैं। मैं कहता हूँ कि जो कंटेंट है ना, कंटेंट यहाँ पर बिल्कुल नीचे कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ आए। यहाँ बिल्कुल एंड पे मैं देखो कह रहा हूँ कि जो कंटेंट है ना उसके अंदर पोस्टें हैं, ठीक है, उसके अंदर पोस्टें हैं और उनका क्या है, डिव है, यानी कि उनके जो पहले पहले उनके सिर्फ बच्चे जो है ना, ऊपर ऊपर वाले जो बच्चे उनके मैं पीछे शेडो देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ बॉक्स शेडो, थोड़ा सा मैं बॉक्स शेडो दूंगा। मैं कहूँगा कि नहीं, अंदर की तरफ ना हो, बाहर की तरफ हो। One pixel, one, two pixel, two pixel, two pixel black, ठीक है। और इस ब्लैक की मैं ओपेसिटी कर दूंगा बिल्कुल डाउन ताकि ये हल्के से नमूदार हों। और यहाँ पर ट्वेंटी करेंगे तो ये बिल्कुल ही गायब हो जाएगा। बहरहाल यहाँ पर मैंने यहाँ से ट्वेंटी कर दिया था और यहाँ पे ऐसा करते हैं ज़ीरो करेंगे। ये स्प्रेड है तो स्प्रेड मैं कहता हूँ कि ट्वेंटी आई थिंक बहुत है। और ये डिस्टेंट है तो डिस्टेंस टेन पिक्सल पे बहुत है। तो आई थिंक ये स्प्रेड हो रहा है। यहाँ पे मैं टेन ही रहने देता हूँ, ठीक है, बल्कि यहाँ पर फाइव कर लेते हैं और यहाँ पर भी फाइव कर देते हैं, बल्कि यहाँ पे टेन कर लें या फिर एट कर लें और यहाँ पे तीन कर देते हैं या दो कर देते हैं या वन कर देते हैं। आई थिंक इतना बहुत है, ठीक है। सो अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर पैडिंग भी दे देंगे, पैडिंग वन आर ई एम। तो आई होप कि इतनी पोस्टों का डिज़ाइन काफ़ी है। जैसे हम लोग मार्जिन थोड़ी सी नीचे से बढ़ा देते हैं तो काफ़ी अच्छा लगेगा। सो यहाँ पर क्या करते हैं, सिंपली एम बी लिखेंगे मार्जिन बॉटम और यहाँ पर लिख देंगे थ्री आर ई एम, तो ये खुले खुले हो जाएंगे और ये खुले खुले हो गए हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो पोस्ट लिखा हुआ है ना, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ये जो पोस्ट लिखा हुआ है यहाँ पर एच टू के बजाय मैं यहाँ पर एच वन कर रहा हूँ ताकि ये थोड़ा सा बड़ा हो जाए। तो गाइस इतना हम लोगों ने बना लिया है। अब हम लोग ऐसा करते हैं कि अबाउट वाले सेक्शन में जाते हैं, क्या हम लोग यहाँ पर डिवीजन्स का इस्तेमाल हम लोगों ने कितना किया है। अगर हम लोगों ने इसमें डिवीजन्स का इस्तेमाल ज़्यादा किया तो हम लोग इसको भी डेकोरेट कर सकते हैं। गाइस इसमें हम लोग डेकोरेट नहीं कर सकते, हम लोग जस्ट एच टू के साथ खेल सकते हैं।
और उसके अलावा इस डिवीज़न के साथ खेल सकते हैं, क्योंकि बाकियों को फिर डिवीज़न में डालना पड़ेगा। तो ऐसा करते हैं एच थ्री और एच टू को पहले पकड़ लेते हैं, इनका नीचे से मार्जिन थोड़ा सा बढ़ाना है, नीचे और ऊपर दोनों से बढ़ा देते हैं। तो मैं एच टू को असाइड में पहले जाऊंगा, एच टू को पकड़ूंगा और साथ ही साथ कोमा का मतलब है साथ ही साथ मुझे किसको पकड़ना है, एच थ्री को भी पकड़ना है। यहाँ पर मार्जिन कर देंगे टॉप बॉटम से वन आर ई एम और राइट लेफ्ट से ज़ीरो। तो ये इतना हो गया है, थोड़ा सा ये अलग अलग हो गया है। और उसके अलावा अब इमेज को थोड़ा सा करना है, तो जो इमेज है सारी इमेजेस के साथ ही ऐसा कर लेते हैं। तो जो फेक इमेजेस मैंने यहाँ पर बनाई हुई है फेक इमेज के नाम से जो क्लास, उसमें मैं मार्जिन दे दूंगा टॉप बॉटम से वन आर ई एम और राइट लेफ्ट से ज़ीरो। सही है। तो I hope कि इतना तो आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसा करते हैं पैडिंग थोड़ी सी और बढ़ा देते हैं मेन वाले सेक्शन में। मेन वाले सेक्शन में वन आर ई एम के बजाय टू आर ई एम रख लेते हैं, ठीक है। आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से रख सकते हो, मैंने यहाँ पर इतना रख दिया है। और जो पोस्ट है ना, ये जो पोस्ट है एच वन, इसको भी, इसका भी नीचे से मार्जिन दे देते हैं। यहाँ मैं कहूँगा जो कंटेंट है ना, कंटेंट उसके अंदर जो एच वन है उसका जो एम बी है वो भी टू आर ई एम कर दो ताकि थोड़ा कन्वीनियंट लगे। हाँ अब ठीक है, अब ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब जस्ट हम लोगों ने नीचे से बॉर्डर, अ, फूटर बनाना है और फूटर तो सिंपल ही है, वो तो आप बना ही लोगे। जस्ट मैं मेन के नीचे गया और मैंने यहाँ पर फूटर लिखा और इसके अंदर मैं एच टू दे दूंगा और जिसमें मैं लिख दूंगा footer, this is a footer. और यहाँ पर सेव करके देखते हैं, ये फूटर हमारा यहाँ पे आया हुआ है। यहाँ पर मैं इसको साइड पे रख रहा हूँ और यहाँ पर मैं नीचे जा रहा हूँ और यहाँ पर मुझे फूटर को डिज़ाइन करना है तो मैं ऊपर यहाँ अपनी इस CSS में जाऊँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा फूटर और सबसे पहले बॉर्डर लगा के देखते हैं इसका एरिया कितना है। तो वन पिक्सल सोलिड इसका एरिया है। जहाँ पर रिफ़्रेश करूँगा, रिफ़्रेश करने से कुछ नहीं हुआ क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर गलती की हुई है। मैंने क्लास फूटर की कहीं पर भी नहीं बनाई, फूटर नाम से टैग है हमारा, तो फूटर नाम से जब टैग है तो फिर टैग को इस तरह से करना भी तो था ना। अब देखो ऐसा करते हैं, इसको ऊपर लाने के लिए ना मैं मार्जिन दे देता हूँ, एम टी मार्जिन, वो भी नेगेटिव में, नेगेटिव में वन आर ई एम दे देता हूँ ताकि ये थोड़ा सा ऊपर आए। और इसमें मज़ीद ऊपर लाने के लिए मैं थ्री आर ई एम दे दिया, ठीक हो गया। और अब मैं क्या करूँगा, इस फूटर में पैडिंग दे दूँगा थ्री आर ई एम, ठीक हो गया, टॉप से और राइट लेफ्ट से मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। जस्ट मैं यहाँ पर टेक्स्ट अलाइन सेंटर से इसको सेंटर में ले आऊँगा, ठीक है। तो I hope कि यहाँ तक आप लोग को समझ आ चुकी होगी। अब इसका भी एम बी कर लेते हैं, यानी कि मार्जिन बॉटम वन आर ई एम, ठीक है, ताकि ये भी थोड़ा सा नीचे से फासला रखे ताकि हमें नज़र तो आए ना कुछ। अब मुझे यहाँ पर बॉर्डर तो चाहिए नहीं था, इसको मैं कमेंट कर दूंगा। यहाँ पर मुझे चाहिए इसका बैकग्राउंड बी जी सी, और बैकग्राउंड मैं इसका रख दूंगा थ्री थ्री थ्री, ठीक है।
थ्री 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 मैंने रख दिया है और इसका जो कलर है वो मैं वाइट कर दूंगा, तो ये वाइट हो चुका है। हमारी website रेडी है। गाइज आई होप कि आप लोगों को ये मज़े का लगा होगा। देखो साइड पे ये हमारा अबाउट है। सबसे पहले तो आप हेडर देखो, हेडर कितना अच्छा लग रहा है। उसके बाद नेव बार देखो, नेव बार कितनी अच्छी लग रही है। उसके बाद ये पोस्टों का डिज़ाइन देखो, ये कितना अच्छा लग रहा है। नीचे फूटर देखो, ये कितना अच्छा लग रहा है। और साथ ही साथ ये, ये असाइड बार देखो, मतलब क्या यार इतने जल्दी हम लोगों ने इतना काम कर लिया। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।